आज की इस वीडियो में हम सीखने जा रहे हैं तो राइट यूज ऑफ गैट का सही प्रियोग अभी तक हमने पढ़ा है कि गैट का मतलब होता है अब प्राप्त होना या से किसी चीज का मिल जाना है ना यही तो पढ़ा है लेकिन आज इस वीडियो में हम सीखने जा रहे हैं गैट के और भी कई यूज जो बहुत जादा इंपोर्टेंट है क्योंकि काफी शब्दों को हम गैट से रिप्लेस कर देते हैं जिनका इस पोकन इंगलिश में एहम किरदार होता है तो गैट का सही उस जानने के लिए इस वीडियो को देखते रहे हैं गैट का यूज फ्रेजल वर्ब्स में गैट इन फ्रेजल वर्ब्स जैसे गैट अप गैट अप का मतलब होता है उठना ठीक है गैट आप ये एक फ्रेजल वर्ब है और जिसका मतलब होता है उठना get out from your bed I got up at 7 this morning मैं आज सुबह 7 बजे उठ गया ठीक है तो get up का use हम जातर तब करते हैं जब हम बताते हैं कि मैं कितने बजे सो कर जागा ठीक है I got up at 7 this morning मैं आज सुबह 7 बजे उठ गया next है get through get through का मतलब होता है pass होना किसी परिक्षा में किसी टेस्ट में pass होना get through जैसे that was a difficult test to get through wasn't it पास होने के लिए यह एक muscle test था है ना I hope I get through the exam काश मैं परिक्षा में pass हो जाऊ तो यहाँ पर get through का मतलब है pass होना get over get over का अर्थ होता है किसी बिमारी या बुरी घटना से उभरना recover होना अपनी नॉर्मल लाइफ जीना ठीक है अपनी नॉर्मल स्टेट में आना जैसे he got over his operation very quickly वह बहुत जल्दी अपने operation से उभर गया अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने आपर get over की जग्या got over क्यों लगाया है क्योंकि यह sentence है हमारा past से past indefinite से और get की second form होती है got he got over his operation very quickly I have got over the fight with Alan मैं Alan के साथ हुई लड़ाई से उभर गया हूँ ठीक है get over यानी उभरना किसी बिमारी या बुरी घटना से उभरना get out get out I think बहुत ज़्यादा common है बहुत ज़्यादा यूज किया जाता है इसका इसका मतलब होता है निकलना get out यानी निकलना I got out of class at 3.30 मैं साड़े तीन बज़े क्लास से निकल गया ठीक है get out यानी leave निकलना I got out of class at 3.30 मैं साड़े तीन बज़े क्लास से निकल गया मतलब मैं बाहर हो गया get on with get on with का मतलब होता है किसी के साथ एक अच्छा रिष्टा होना to have a good relationship with someone get on with जैसे I really get on well with Janet मैं वास्तव मैं Janet से अच्छी तरह से मिल जल जाता हूं इसका मतलब है कि मेरा और Janet का रिष्टा बहुत अच्छा है या फिर he gets on well with Alice Alice और उसका एक अच्छा रिष्टा है ठीक है get on with यानि किसी के साथ एक अच्छा रिष्टा एक अच्छा बॉंड शेयर करना get off get off का अर्थ होता है उतरना get off का use हम करते है जादतर याता याद से उतरते समय जैसे हम कहना चाहते हों train से उतरना bus से उतरना या फिर car से उतरना ठीक है जैसे Jerry got off at 52nd street Jerry 52 street पर उतर गया मतलब वो उस street पर किसी bus से किसी car से उतरा था इसलिए हमने वहाँ पर get off का use किया क्योंकि यह sentence है हमारा past infinite से इसलिए हमने यहाँ पर got off का use किया है get into get into का मतलब होता है प्रवेश मिलना जैसे he got into the university of his choice उसे अपनी पसंद के विश्व विध्याले में प्रवेश मिलना ठीक है यहाँ पर आप officially enter हुए उसमें admission लिया तो हम वहाँ पर get into का use करेंगे get into का मतलब होता है प्रवेश मिलना किसी के द्वारा स्वेकाल किया जाना accepted जैसे उस university ने आपको accept कर लिया ठीक है या फिर आप किसी office में जाते हो अपनी job के लिया और वो आपको accept कर लेते हैं ठीक है मंज़ूरी दे देते हैं आपको उस office में प्रवेश मिल जाता है तो वहाँ पर आप use करेंगे get into का get in get in का अर्थ होता है अंदर आना अब इसको हम normally भी use कर सकते हैं अंदर आने की रूप में या फिर हम इसका use कर सकते हैं जब हमें बोलना हो किसी यातायात में अंदर आ जाओ जैसे get off को हम कहते थे किसी यातायात से उतरना get in का मतलब कभी कभी होता है किसी यातायात में आना जैसे come on get in let's go चलो अंदर आओ चलो चलें यहाँ पर इसका मतलब है कि कोई आपको बुलाता है और कहता है कि इस बस में आओ इस कार में आओ और चलो कहीं चलते हैं यहाँ पर get in का मतलब है अंदर आना पर किसी यातायात में हम इसका use normally भी कर सकते हैं अंदर आने के मतलब में जैसे get in before you get wet गीला होने से पहले अंदर आ जाओ में भी या आपको कोई family member कोई friend आपको बोल रहा है कि गीले होने से पहले घर के अंदर आ जाओ ठीक है get back get back का मतलब होता है मिल जाना या किसी चीज को पुना प्राप्त करना ठीक है जैसे वो चीज आपकी है लेकिन आप उसे फिर से प्राप्त करते हैं जैसे I got my books back from Tom मुझे अपनी किताबें Tom से वापस मिल गई she got her camera back from John उसे जान से अपना camera वापस प्राप्त हो गया फिर वापस मिल गया यहाँ पर get back का अर्थ है कि उन्हें वो चीजें वापस मिल गई वो उन्हें पुना प्राप्त हो गई get away get away का अर्थ होता है भागना बचना okay escape get away का मतलब होता है किसी से बचना या फिर भाग जाना जैसे the thief got away from the police चोर पुलिस से बच गया unfortunately the thief got away दुरभागे से चोर भाग गया या फिर दुरभागे से चोर बच गया get away यानि भागना या फिर बचना get ahead get ahead का मतलब होता है आगे बढ़ना successful होना okay to be successful get ahead का हम जब भी किसी sentence में use करते हैं इसका मतलब होना है कि आगे बढ़ना सफल होना ठीक है जैसे it is very difficult to get ahead nowadays आजकर आगे बढ़ना बहुत मुश्किल है इसका मतलब है कि आजकर सफल होना किसी चीज में सफलता पाना मुश्किल है I want to get ahead in my life मैं जीवन में आगे बढ़ना चाहता हूं इसका मतलब है कि मैं जीवन में सफल होना चाहता हूं I want to get ahead अभी तक हमने पढ़ा get का phrasal verb में use अब हम देखेंगे get का idiomatic uses ठीक है So first we have get something Get something का अर्थ होता है समझना किसी चीज को understand करना Get something जैसे do you get what he means क्या आप समझे कि उसका क्या मतलब है ठीक है तो यहाँ पर get का मतलब है समझना ठीक है क्या आप समझे कि उसका क्या मतलब है do you get या फिर do you understand ओकी Get together Get together का अर्थ होता है मिलना ठीक है Meeting जैसे let's get together this weekend चलो इस सब्दाहांत एक साथ मिलते हैं जब भी हम get together का use करते हैं उसका मतलब होता है कि एक साथ जमा होना एक साथ मिलना ठीक है Get together चलो इस सब्दाहांत एक साथ मिलते हैं Let's get together this weekend Get down to business Get down to business का अर्थ होता है काम करना शुरू करना ठीक है Tom arrived at 12 and immediately got down to business Tom 12 बज़े पहुँचा और तुरंद काम करना शुरू कर दिया ठीक है काम करना शुरू कर दिया Got down to business Gotta Gotta का मतलब होता है करना होगा इसका जो expendition है वो है Got have to मतलब जो कोई काम है वो करना ही होगा ठीक है ये forceful है जैसे I gotta go It's late मुझे जाना होगा देर हो चुकी है ठीक है I gotta go मतलब मुझे जाना ही होगा Must go Gotta का मतलब होता है have to किसी काम को करना ही होगा at any cost किसी भी कीमत पर जैसे I gotta go मुझे जाना होगा इसका मतलब है I must go ये जरूरी है Get to it Get to it का अर्थ होता है कुछ करना शुरू कर देना ठीक है जैसे Let's Get to it It's Late चलू ये करना शुरू कर देते हैं देर हो चुकी है ठीक है Let's Get to it मतलब ये काम करना शुरू कर देते हैं आप इसका यूस कर सकते हैं जब आप बोलना चाहें कि चलू अब हमें होमवक करना शुरू करना चाहिए या मैं खाना बनाना शुरू कर देना चाहिए तो get to it get for possession possession के लिए get का use get is also used to indicate possession in the present perfect use of have got this form can indicate that someone has an object a friend or relative ठीक है हम get का use कर सकते हैं possession के लिए किसी संबंद बताने के लिए ठीक है जब हम जातर use करते हैं have got का तो वहाँ पर हम संबंद बताते हैं जैसे ये संकेत देते हैं कि ये वस्तु हमारी है ये friend हमारा या फिर ये रिष्टेदार ये relative हमारा है तो हम अपने से संबंद चीजों को बताने के लिए have got का use कर सकते हैं जैसे I have got two children मेरे दो बच्चे हैं यहाँ पर हमने have got का use किया है जिसका मतलब है कि इनका संबंद हम से है possession ठीक है I have got two children have got का use हुआ यहाँ पर Sheila has got an appointment at three o'clock Sheila की तीन बज़े appointment है ठीक है has got उसे यह appointment मिली है यह से संबंद चीजों है ठीक है possession है यहाँ पर भी कि वो Sheila की appointment है have you got a TV in your living room क्या आपके living room में एक TV है ठीक है have you got a TV have you got have got का यहाँ पर use हुआ है और यह बताया जा रहा है कि जो TV है जो living room है वो आप से संबंद रखते है उनका possession आप से है तो यहाँ पर हम have got का use किये हैं अब हम सीखते हैं get का general sentences में use ठीक है यह last point है अभी तक हम phrasal verbs में और idiomatic तरीके से possession के रूप में get का use सीख चुके हैं अब देखते हैं general sentences में as arrive arrive की रूप में पहुचना जिसका मतलब होता है ठीक है तो हम get का use कर सकते हैं जब हमारा मतलब हो पहुचना जैसे she got to work an hour late वह एक घंटे देश से काम करने के लिए पहुची ठीक है तो वो कहीं काम करने जाती है and she got ठीक है got to work काम करने पहुचना तो यहाँ पर हमने got का use किया है arrive के रूप में as receive प्राप्त करने के रूप में प्राप्त करने के मतलब है यह अभी वैसे हमने सीखा ही था जैसे I got a book for my birthday मुझे अपने जन्म दिन के लिए एक किताब मिली तो यहाँ पर जो got है इसका मतलब है कि आपने कोई चीज receive की आपको कोई चीज प्राप्त हुई मुझे अपने जन्म दिन के लिए एक किताब मिली I got a book for my birthday next earn earn यानि कमाना तो हम get का यूज़ कर सकते हैं कमाना के earth में जैसे I get dollar seven an hour मुझे साट डॉलर एक घंटा मिलता है ठीक है मैं इतना कमाता हूँ get यानि यहाँ पर earn bring या फिर fetch के रूप में जिसका मतलब होता है लाना can you get that book for me क्या आप मेरे लिए web किताब या पुस्तक ला सकते हैं तो यहाँ पर get का अर्थ है bring या फिर fetch लाना understand के रूप में जिसका मतलब होता है समझना ठीक है तो हम get का use कर सकते हैं replacement for understand जैसे did you get the lesson क्या आपको पार्थ समझ में आया यहाँ पर get का मतलब है understand हम get का use कर सकते हैं जब हमें बोलना हो affected by और catch किसी चीज़ से प्रभावित होना या किसी की पकड में आ जाना जैसे he got a cold last week पिछले सब्ता उसे सर्दी लग गई मतलब वो पिछले सब्ता जुकाम से प्रभावित हो गया उसकी पकड में आ गया तो यहाँ पर हमने get का use किया है उस sense में catch या फिर take के मतलब में जिसका मतलब होता है पकड़ना या फिर लेना ठीक है जैसे I got the 455 train to New York मैंने New York के लिए चार पचपन की train ली या फिर चार पचपन की train पकड़ी यहां पर got का मतलब है catch या फिर take capture और cease इसके रूप में भी इसके मतलब में भी हम get का use कर सकते हैं जैसे जिसका मतलब होता है पकड़ना या फिर जब्द करना या फिर किसी चीज़ पर कबजा करना the police got him at the station police उसे थाने पर पकड़ कर ले गई well this is the end of the video if you like then hit the like button and subscribe my channel for more informative and interesting video like this झाल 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 झीज़